हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे जो एमपी पुलिस का पेपर हुआ है, जो क्वेश्चन आज पूछे गए तो उन्हीं क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे विद आंसर के साथ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, अजंता की जो गुफाएँ हैं भारत के किस राज्य में है, किस जगह पर स्थित हैं अजंता की गुफाएँ? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। एक क्वेश्चन था, तानसेन जो थे वो किसके दरबारी कवि थे? तो तानसेन जो थे वो अकबर के दरबारी कवि थे। एक क्वेश्चन आपका इस टाइप से था, उत्तर प्रदेश में आनंद महल जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में आनंद महल अगर बात करते हैं तो ये स्थित है कानपुर में। कहाँ पर है? कानपुर में। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से आया था कि हॉकी का सबसे ऊंचा जो मैदान है ये कहाँ पर स्थित है? तो हॉकी का सबसे ऊंचा मैदान है ये है राउरकेला में। कहाँ पे? राउरकेला। एक क्वेश्चन आपका, एक क्वेश्चन जो आपका है इस तरीके से आया था कि इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी के कारण जो रोग होता है वो होता है मधुमेह। कौन सा होता है? मधुमेह। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से था, गुजरात के जो न्यायाधीश हैं उनका क्या नाम है? तो देखिए गुजरात के न्यायाधीश जो हैं वो हैं अरविंद कुमार। कौन है? अरविंद कुमार। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से था, बिहू जो है वो किस राज्य का नृत्य है? तो बिहू जो है ये आपका है असम का नृत्य, असम। एक क्वेश्चन आया था, आदित्य जोशी का जो संबंध है वो किस खेल से है? तो यह ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि आदित्य जोशी जो हैं वो किससे संबंधित हैं? तो वो हो जाएगा बैडमिंटन। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से था गाइस कि मध्य प्रदेश का जो प्रथम या कह सकते हैं पहला न्यायाधीश जो था उसका नाम पूछा गया था। एमपी का प्रथम न्यायाधीश जो था उसका नाम पूछा गया था, तो वो हो जाएगा मोहम्मद हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला।
एक क्वेश्चन था, नागपुर के पहले चीफ जस्टिस का क्या नाम है? तो नागपुर के पहले चीफ जस्टिस की बात करें तो वो हैं शरद अरविंद बोबड़े। एक क्वेश्चन गाइस इस तरीके से था, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी जो है कितने किलोमीटर लंबी है? तो देखिए ये हो जाएगा 1312 किलोमीटर, एक्चुअल लेंथ है इसकी। अगला है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है उसका नाम क्या है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कुंचिकल। कौन सा हो जाएगा? कुंचिकल जलप्रपात। एमपी के दमोह का जो प्राचीन नाम है, एंशियंट नेम है, वो क्या है? तो वो हो जाएगा तुंडीकेर। क्या हो जाएगा? तुंडीकेर। एक क्वेश्चन आया था, 1402 ईस्वी में मालवा का शासक कौन था, उसका नाम पूछा गया था। तो ये हो जाएगा दिलावर खां। आईसी चिप, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Integrated circuit. इस ये जो चिप होती है ये किस पदार्थ की बनी होती है? तो एसआई से बनी होती है, मतलब सिलिकॉन से बनी होती है, सिलिकॉन। अगला क्वेश्चन आया था, मध्य प्रदेश में सैलाना जीव अभयारण्य जो है ये किस जगह पर है? तो मध्य प्रदेश में सैलाना जीव अभयारण्य अभयारण्य जो है ये है रतलाम में। एक क्वेश्चन था, किस शासक के बाद नवाब सिराजुद्दौला शासक बना? तो ये हो जाएगा अली वर्दी खां। अली वर्दी खां इस शासक के बाद नवाब सिराजुद्दौला बंगाल का शासक बना था। एक क्वेश्चन आपका इस तरीके से था, इनमें से प्रोटोजोआ से कौन सा रोग होता है? तो प्रोटोजोआ जनित रोग जो होता है वो पेचिश होता है, पायरिया भी होती है और मलेरिया भी होता है। एक क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश की हाईएस्ट पीक या सबसे ऊंची चोटी जो है वो कहाँ पर है? तो ये है पंचमढ़ी में, जो कि है तेरह सौ बावन मीटर ऊंची। दूध से दही बनना ये क्या कहलाता है? तो देखिए, तो दूध से दही बनना यह कहलाता है किण्वन क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? किण्वन। सिख धर्म का संस्थापक कौन था, उसका नाम बताओ। तो ये था, ये थे गुरु नानक देव। कौन थे? गुरु नानक देव। एक क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश में सतखंडा महल जो है ये किस जगह पर स्थित है? तो ये हो जाएगा ग्वालियर। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.